देख सकते हैं दोस्तों यहाँ सारे रिलेटिव और गर्जियन लोग आये हुए हैं अपना अपना फोटो सब खीचा रहे हैं साथ में और यहाँ पर लोग देखिए देख सकते हैं यहाँ के जितना भी गाओं के और रिलेटिव आये हुए हैं और पीछे साथ के चेयर भी खाली है अभी और आने वाले हैं अभी तो बहुत खाली है थोड़ा ही देर में फिर पूरा फूलो जाएगा देखिए यहाँ पर पूरा अजारा और यहां का रस्म यह इस तिलांगना में इस तरह का रिति रिवाज है तो अब लोग देख सकते हैं अहाँ पर तरह तरह का फ्रोड और खोल और तरह तरह का खाने का चीज़ हैं यहाँ पर बेवस्था किया गया है देख सकते हैं जितना भी सारे रिलेटिव लोग यहाँ पर उपस्तित हैं अभी भी खाली है च्यार बहुत कई आये नहीं है है कि देख सकते हैं और यह हमारा डिसलर केमरामेन यहाँ पर देखिए हैं यहाँ पर सारे उसका रिलेटिव और गरजयन लोग आगे हैं और उसका दादी और उसकीमाने क्या रस्म कर कर रहे हैं बच्ची को बहुत यह अच्छा से लोग देख सकते हैं दोस्तों मैं हैं तो जिस घर में रहता हूँ उस घर में आज प्रोग्राम है यह मेचुरिटी प्रोग्राम है तो इस प्रोग्राम में मैं अभी आये हुए हैं देख सकते हैं यह इस टैप का नहां का जो डेकॉरेट किया गया है है कि देख सकते हैं इसटेप का अबनागां का प्रोग्राम है स्टार्ट हो गया अब लोग देख सकते हैं हैं गरी लोग पुझा आगे हैं साफे लोग अच्छा से बैठे हुए हैं cashier पे और start हो रहा है आप आगे देखते हैं क्या होता है मिला है उसके ए उसको हाथों में पकड़ा है और साथ में फिर उसके मामी और विड़ाए भूटो खीचा रहा है dslr केमरा से अप लोग देख सकते हैं उसका नाना आगे की और बाढ़ रहा है उसका भाई जा रहा है साइड में और यहां पर बस प्रोग्राम अब फैनली हो गया और यह लोग अपना रूम की और प्रस्थान कर रहे हैं और देख सकते हैं यहां पर उसका रिलेटिब वाला कुछ हेल्प करने के लिए कुछ वहां का रस रस्म जो था उसको साइड लेंगे और लिया नहीं पर साथ में जा रहे हैं अपना घर की और तो अब वहां पर क्या रस्म होगा उसके बाद फिर यह लोग क्या करेंगे पर मैं इहीं तक दोस्तो अब भेनले प्रग्राम हो गया और यहां अब यहां जो भी खाना बना हुआ है वाटने स्टार्ट होगा और छोटे छोटे बच्चे लोग दे रहे हैं सबजी खाना और सलाद बगेरा दे रहे हैं और ये सैड में पत्री रखा हुआ है और ये सैड में चावाल और देख सकते हैं बच्चे लोग कितना एक्साइटेड में हैं बाटने के लिए और यहां पर बाट रहे हैं बाटने के कगार में हैं देख सकते हैं आगे की और यहां खाना बटने के लिए ready है जिसका प्रूग्राम था उसका बड़ा भाई इधर है ये बड़ा भाई है और देख सकते हैं इधर जो खाना बनाने के लिए आया थे होई लोग यहाँ पर खाना दे रहे हैं दोस्तों यहाँ पर बुकेट में रहता रखा हुआ है आप लोग देख लिजेगा चिकन बगेरा और तरत्रा का खाने का और देख सकते हैं खाना तिन प्लेटम रखा हुए और बच्चे लोग इदर खाने स्टार्ट कर रहे हैं कितना खुसी उमांग के साथ में और इदर एक बच्चे गिलास गिलास में पानी रखकर अपना बाटने का काम कर रहा है और इधर से एक बच्ची आ रही है और देख सकते हैं आपर कितना लोग खुस हैं और पूरा खाना फिना खा रहे हैं और यहां पर देख सकते हैं कितना अच्छा से प्रोग्राम आप चल रहा है और जितना अभी रिलेटी वौणा देख सकते हैं, आगे की और चेर में बैठे हुए हैं, अभुए हैं तो आप लोग देख सकते हैं, हम लोग कहां में हम लोग हैं रोड में नके लिए आये हैं तो हम लोग का भी बैठे थे people का नीचे लोग बोलते हैं ना कि people का नीचे बैठने से सूध हवा मिलती है और अच्छा मतलब सुहाना ब सुहाना हवा चलती है इसके लिए हमलोग people का नीचे में आके बैठे हुए थे और अब हमलोग बैठे उसके बाद फिर आप यहाँ से हमलोग निकलेंगे तो आप लोग को देखाना था हमलोग कहां आए थे और आज का program आप को कैसा लगा जरूर आप लोग देखिए शुरू से लेकर लास्ट तक और जरूर अच्छा लगेगा तो आप लोग कोमेंट कीजिए और हमारे चैनल पर अगर नीव है तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस करके आल कीजिए तब तक के लिए फिर किसे मिलते हैं बाइबाइबाइबाइबाइबाइब।